हाई अब्रीवन आज मैं एक पाकिस्तानी लड़की के इंटर्वू लेने वाला हूँ जिनका नाम है खिजरा खान और मैं उनसे पूछूँगा कि पाकिस्तान में एनिमिशन के इंस्टूट के क्या हाल है और साथ में उनके यूटूब के उपर बात करेंगे तो चलते हैं इं है और यूटूब के असपेक्स से बात की जाए तो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही अपना चैनल जो है वो स्टार्ट किया है रंग रंगीले काटून के नाम से तो मतलब आपका जो यूटूब में कॉंटेंट रहता हूँ एनिमेशन टाइब कर रहता है या कुछ और टाइ अब आपका चैनल का नाम क्या है रंग रंगीले काटून ओके तो मैं अपने सब्सक्राइब को कहना चाहूंगा कि इनके चैनल का नाम में पूरा लिंक दे दूंगा डिस्क्रिश में जाकि आप सब्सक्राइब कीजी और देखना किस टाइब के कॉंटेंट बनाते है खिजरा जी तो आप मुझे ये बताना जो मेरा अगला क्वोश्टन है कि पाकिस्तान में एनिमेशन के इंस्टूट है अ पाकिस्तान में इतनी जादा टेंडेंसी इतना जादा रुजहान नहीं है और अगर इंस्टीट बशक्राइब के जब चोटी थी स्कूल गइंग थी तो मैंने भी एक इंस्टीट से ही घर के करीब एक इंस्टीट था वहां से मैंने डॉब फोडोशॉप लरन किया थो और अगर पाकिस्तान की यूद के हवाले से बात करूं तो पाकिस्तान की यूद काफी एंबिशियस है और काफी पैशनेट हैं सीखना चाहते हैं के अंदर सीखने का जजबा बहुत है लेकिन पाकिस्तान की इंस्टीट है या यह कहांगी कि जो फीस लेकर जो भी आपको सिखा रहे हैं वह सिर्फ बेसिक चीजे इतना ज़्यादा डैप्ट में जाके कोई आपको नहीं बताता जिस तरह कहते हैं कि अगर आपने कोई भी बुक पढ़ी है तो आपको सिर्फ क्लाइंट के एकोर्डिंग मार्किट में लोग मांगते उसके कार्डिंग इंस्टूट में नहीं सिखाया जाता है वह अगर अपको फिल्ग यूथ है वह इनिमिशन भी सीखरें कांटेंट भी बना रहे है इस टाइप का तो अभी आपका क्या खिया खिया खिए अगर आग कि अगल वगल कोई कॉम्पनीज है इस नहीं मैं कॉम्पनीज या किसी ओर्गनाजेशन के हवाले से तो नहीं लेकिन हाँ अगर ऑनलाइन वर्क की बात की जाए तो मैं यह जरूर बताऊंगी कि बहुत सारे यंग्स्टर्स हैं बहुत सारे यंग लड़कियां हैं लड़के है जो अपनी पढ़ाई के साथ साथ कोई जॉब जोइन करना चाहते हैं तो वो ओनलाइन यह वर्क जरूर कर रहे हैं मैंने देखा है मेरे सरक्ल में भी कुछ लोग हैं जो करना भी चाहते हैं कर भी रहे हैं और मेरी तरह बहुत सारे लोगों ने स्टार्ट लिया और मुझ से खुद भी बहुत सारे लोगों ने कहा कि आप ये काम किस तरह करते हो आप लीज हमें बताओ हम सीखना चाते हैं अच्छा खीजरा जी मुझे बताना कि आपने जब लॉट नर्मिश इंदी का पहला वीडियो देखा तो आपको कैसा लगा फर्स बार आपने कब देखा और कैसे मिला वीडियो मतलब यूट्यूब में देखा होगा ना फर्स बार तो कैसा लगा तो कुछ बताना इसके उपर कैसे मिला तो बस ये एक इत्तफाक था या मैं कहूंगी कि I was lucky कि मैंने जब रेंडमली क्लिक किया जसरह हम यूट्यूब खोलते हैं स्वाइप कर रहे होते हैं डाउन अन अप और सर्च कर रहे होते हैं तो लर्न अनिमेशन हिंदी चैनल मेरे सामने आया और फर्स टाइम मैंने उसे देखा और वो वीडियो बड़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो थी क्योंकि उसमें 2D अनिमेशन के हवाले से काफी सारी चीज़े बताई गई थी और बहुत अच्छे तरीके से टीच किया लिया नहीं अभी आपके चैनल पर अल्मोस्ट 500 से अबव वीडियो हैं तो मैं अभी नहीं बता सकती कि वह कौन सी वीडियो थी मुझे इतना यार नहीं है लेकिन वह वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव थी मैंने देखी और उसकी बाद आपसे राप्ता किया आपसे कॉंटेक् होगा कॉंटेंट को चाहिए वो हर चीज़ पर टॉपिक जो भी रहता है बेसिक से लेकर सारी चीज़े आपको लिए क्या लगता है कि आपके कंट्री में पाकिस्तान में लोग उसका मतलब फाइदा उठा पा रहे हैं मतलब की नॉलिज ले पा रहे है क्योंकि यह तो ओव अब तो मैंने तो इस तो काफी सारा पाइदा हासिल किया है मैंने देखा भी है और मैं लर्निंग में भी हूँ और दूसरी चीज़े कि जो आपके पाकिसानी स्टुटेंट से यह कि इनन मुझे उमीद है कि वो भी काफी हद्टे किसको देख के सीख रहे होंगे क्योंकि य अब यूटुब में अपना कॉंटेंट अपलोड करते हो ना तो कितना टाइम लगता आपको एक वीडियो अपलोड करना है मतलब दो से चार दिन, पांच दिन, एक दिन, कितने दिन के बाद कर अपलोड करते है नहीं मुझे टाइम तो बहुत जादा लग जाता है असल में कि यह मुझे एक्सपिरियंस नहीं कि मुझे मुझे अनिमेशन चॉक फार बच्पन से ही है मिरी तो इस्कूल एफ जो थी मेरी ड्राइंग बहुत अक्छी ती तो इस चीज का शॉक मुझे बच्पन से घै और लेकिन के ऐनिमेशन करने में उसको सेटिंग करने में टाइम उसके रीजन यह है कि मेरी लाइफ का जो शेडियूल है वो बहुत जादा बीजी है, मुझे और चीजों को भी टाइम देना होता है, फैमिली भी है, स्टेडीज भी है, सारे चीजों को देखना होता है, आप यूटूब में जो आपका चैनल है, अपलोडिंग कितने टाइम क कर लेती हूँ, और अभी कोशिश है कि मैं इस टाइम पिरियोट को थोड़ा शॉट करूँ और जल्दी जल्दी अपलोड करूँ ताकि मेरा चैनल आगे जाए ग्रोड़ करे, ओके अच्छा, आप मेरे सब्सक्राब को क्या कहना चाहते हो, मतलब अनिमेशन के उपर या फि पर या किसी भी फिल्द पर, तो क्या कहना चाहोगे? क्या आपके अपके अपर कोई चीज है, आप अपना टैलेंट दिखाना चाहते हैं, आगे बढ़के उसे दिखाएं, पीछे मत खटें कासरे मेरे सब्सक्राइब कि वीकाएं ऐने मिशिशन के ऊपर नी कह रहा हूँ को यी पया फिर इंदीयद्र इंस पड़ा जाहते हैं? का इजुकेशन के वाले से बात के यह खीकत है कि इसिरे तरी बात में ये भी कहूंगी कि पर गोकिंगी बताना चाहां जो करना चाहते हैं लेकिन उसका वीजन यह है कि यहां पर पौवर्टी रेट बहुत हाई है एज लोग जो है वो बहुत मुश्किलों से अपना गुजारा कर पाते हैं बाप मिसाल लें कि अगर एक शक्स महीने के 20,000 रुपे कमाता है तो वो क्या करेगा वो अपने घर में बच् सेविंग्स करेगा उन्हें एजुकेशन देगा किस तरह करेगा नहीं कर सकता है अगरा बुरा ना मानो तो मैं एक चीज़ एट करूँगा यहां पर मेरी एक सुडेंट है सिंसे मैं ने उन से पूछा शायद मैंने पहले शायद आपसे डिस्कूस किया होगा इससे पहले कि मुनीश आप कातर हुआ है मैं मुनीश में अगर आपको ऐस सिंसे ही बिलॉंग करती हूं मैं खुद भी सिंसे ही सिंसे ही मेरा बॉर के द resurrection सिंसे ना, पर पॉंसी चलास में उसकी मेम ने इसको उसको उसको उसका तब उसको वह एख दो तब उसको वह कहा थे कि मतलब प्रॉबलम्ज है यहां पर मतलब इक नॉलिज से नहीं मिल रहा है लेकिन खैर सब कंट्री में इस्यूज बुछा और अवर आपको मैं यह कहना चाहूंगा क मैं पंजाब जाती हूँ मझे पंजाब बहुत पसंद है और मुझे और भी चीज़ वहाँ है डिफेंड डिफेंट उगों पर जाना रगर अच्छी लगठा है तो इंडिया कां साथ चाल लगठा लगता है बुड़ कर देंग् साथ्टी में शुरूर ज्रूर रागठा है फ और शिम्ला बहुत पसंद है तो मेरे से सुना होगा अब तो अपके मजबूरी है यहां पर बताना थीक है चलो यहां पसंद है क्योंके वहां की जो स्नोफॉल होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है और इंडिया इंडिया भी हमारा अपना कंट्र है ठीक है आप लोग भी हमारे अपने हैं और आप लोगों से हमारी अच्छा मतब बिलेशन है और अगर अज़े पूरा एक ही था चाहे जाँगी कि मैं बात कहने चाहूंगी कि हम एक दूसरे सु जोड़ा नहीं है एक है और अगर जिंदगी ने कभी मुका दिया और इंडिया से इंविटेशन आया या किसमत इंडिया ले गई तो मैं सिरूर जारा चाहँगी मुझे शौक है भूमना चाहूंग जब से मैं लि किसी को फरक नहीं है, सब नॉर्मल है, एक जैसे ही है, और मतलब सब एक दूसरे का हल्प करना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है कि हल्प करना चाहते हैं, ना, तो पर निश मैं आपको एक बात बताऊंगी, जो मैंने अपने टीचर से सुनी थी और आज भी मैं उसी बात को फॉलो करती हूँ, और वही बात मेरी माने भी मुझे सिखाई है, कि मद्धब बाद में आता है, इंसानियत पहले होगी है, तो अगर हम इस लिहास से देखें, तो हम लोग एक दूसरे के साथ हैं, हम इक दूसरे से अलग नहीं हैं, सिर्फ कुछ की वज़ा से, कुछ मसलों में यह थिंहां ना कर ने रहно, इन्ट ना जा कही तो इन्डिया जरूर आना चाहूंगी आगे मिला देखने के लिए और राज्यस्तान भी है तो आसम साइड नेचर का भी अनुबव ले सकते हो आसम मैं भी मैं भी मैं भी आपको मैं भी आपको इन्वाइट करना चाहूंगी आप भी पाकिस्तान जरूर आई है हमारा नौधर जो है वह बहुत ही प्यारा है सवात मर हमारे महमान बने और हमें खिदमत कमो करते हैं तो खिजरा तो पहले तो सबसे पहले आपका थैंक्यू आपने जो भी टाइम दिया आने के लिए और मुझे अच्छा लगा कि आपका थोड़े बहुत आपके ख्याल थे क्यूंकि जाहिर सी बात है पूरे ख्याल तो यहां प पर कैसे काम कर रहा है क्योंकि मेरा मैं तो मेरा चैनल पूरा एशिया में देखा जा रहा है अभी यह पाकिस्तान बंगलादेश यांति साओधी अरब सब जगा देखा जा रहा है तो मैं चारों थोड़ा तो थोड़ा इसको अच्छे से बात चीत हो जाए लोगों से ताकि समझ आए कि क्या क्या चीजे चल रहा है एक दूसरों से ना तो थैंक्यू मेरा चैनल पर आने के लिए और मेरे जितने भी शुप्राइबर्स है सब की तरफ से आपको और मतलब पूरा स्पोर्ट मिलेगा मैं सब्सक्राबर को भी कहता हूं कि आपके चैनल पर जाईए और स सब्सक्राबर करेंगे ठीक है तो शुक्रिया मेरे चैनल पर आने के लिए